Guys welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जूनियर असिस्टेंट का जो Typing Test होना है, क्या वो सेम डे होगा या फिर किसी और दिन होगा। जी हाँ, इसके बारे में सबसे ज़्यादा लोग कमेंट में जाके पूछ रहे हैं कि सर जो jawahar_lal Nehru non teaching post है उसमें जूनियर असिस्टेंट का जो अभी टीयर वन का एग्जाम होना उसी के साथ स्किल टेस्ट भी हो जाएगा। तो उसी के रिगार्ड में मैं वीडियो लाया हूं और मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है ऑफिशियल notification, जिससे आपको और क्लैरिटी हो पाए इस पोस्ट की तैयारी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब इसका ऑफिशियल आंसर पाने के लिए आपको क्या करना है, आपको ये scheme of examination of non teaching staff on direct recruitment through NTA download करना है। ये कहाँ मिलेगा, ये आपको मेरे टेलीग्राम चैनल जिसका सेम नाम है उड़ी पतंग क्लासेस और सेम लोगो है जैसा यूट्यूब का है, वहाँ जाके डाउनलोड कर सकते हैं और फिर पा सकते हैं इस notification को। तो आपको सबसे पहले पेपर वन में क्या आएगा, पेपर वन में general awareness, reasoning ability, mathematical ability, English या हिंदी और कंप्यूटर अवेयरनेस आएगी। ठीक है, पेपर वन तो ये क्लियर हो गया आपका। अब आपका जो मेन क्वेश्चन है कि क्या Typing Test या फिर स्किल टेस्ट होगा और होगा तो कब होगा, तो इसका आंसर आप देखिए यहाँ पे, ये आप, अ, पॉइंट नंबर थर्ड देखिए, पॉइंट नंबर थर्ड में लिखा है skill test will be conducted by NTA of only for such candidates. मतलब पहले तो आप ये समझ लीजिए कि जो आपका स्किल टेस्ट है वो एनटीए कंडक्ट करवाएगी, वो जेएनयू कंडक्ट नहीं करवाएगी। ठीक है, तो एनटीए कैसा स्किल टेस्ट लेती है या फिर टाइप टेस्ट कैसा लेती है उसके रिगार्ड में भी मैं एक डिफरेंट वीडियो ले आऊँगा, पर अभी के लिए अगर मैं बात करूं, फिर आप आइए पॉइंट नंबर बी पे, उसमें देखिए असिस्टेंट और junior assistant five times of number of vacancies. अब आप इससे समझिए, five times of number of vacancies तब होगी जब आपका टीयर वन क्वालिफाई हो जाएगा। जी हाँ, टीयर वन क्वालिफाई हो जाएगा तो मेरिट उस हिसाब से बनेगी कि उतने ही लोगों को बुलाया जा सके कि जितने हमारी सपोज वैकेंसी सौ हैं तो पाँच सौ लोग ही क्वालिफाई करेंगे टीयर वन को, जो कि स्किल टेस्ट में ब-, बैठ सके। तो इससे ये क्लियर हो गया, क्योंकि देखिए अगर सबको ही बुला लिया तो ये five times number of vacancies का क्राइटेरिया कैसे फुलफिल होगा। तो it means direct हम ऐसे रेफर या फिर इन्फर कर सकते हैं कि पहले हमारा टीयर वन होगा और टीयर वन में ये क्वेश्चंस जो, जो आप ये सिलेबस होगा, ये जो आप देख रहे हैं टीयर वन में ये आएगा। फिर उसके बाद जिन, अ, जब रिजल्ट आएगा टीयर वन का, वो लोग ही क्वालिफाई करेंगे जो five hundred times, five times, sorry, five times, जैसे अगर हंड्रेड वैकेंसीज हैं तो फाइव हंड्रेड लोगों को ही क्वालिफाई किया जाएगा स्किल टेस्ट देने के लिए। अब उस स्किल टेस्ट में जितने लोग क्वालिफाई होंगे फिर उसका मेरिट, अ, मेरिट बनेगी और टॉप जितनी भी वैकेंसीज हैं, सपोज हंड्रेड वैकेंसीज हैं, टॉप हंड्रेड को सेलेक्ट कर लिया जाएगा। तो गाइस हो गया आपका क्लियर। अभी टीयर वन में सिर्फ आपको आपका सिर्फ खाली ये वाला पेपर, पेपर वन होगा और कुछ नहीं होगा। जी हाँ, पेपर वन में सिर्फ general awareness, reasoning ability, mathematical ability, test of language, English और हिंदी, कंप्यूटर अवेयरनेस ये होगा। स्किल टेस्ट आपका ड्यू कोर्स ऑफ टाइम जब आपका टीयर वन का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद होगा। ठीक है गाइस, ये था ऑफिशियल notification के थ्रू मेरा एक्सप्लेनेशन। अगर बाय चांस अगर एनटीए ने ये फॉर्मेट चेंज किया तो इसके रिगार्ड में भी मैं वीडियो ले आऊँगा जिससे आपको डायरेक्टली क्रेडिबल सोर्सेज से आपको पता चल पाए। तो गाइस अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगर आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन चाहिए तो, क्योंकि मैं कोशिश करता हूं मैं वही इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर कर सकूं जो कि ऑफिशियली नोटिफाइड है या फिर ऑफिशियली एनटीए ने बताई है अपने पीडीएफ notification के थ्रू। ये था आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा मैं ऐसे ही किसी डाउट क्लियरिंग, अ, सेशन के साथ आपके लिए। ये था आज का video. Thank you for watching.